जी नमस्कार, स्वागत है आपका PRB ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर। मैं अर्जुन बर्मन आज आपको ईवीएस के कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स कराने जा रहा हूं, जो आपको आगामी कॉम्पिटेटिव सभी परीक्षाओं में देखने को मिलेंगे। खासकर SUPERTET, CTET, UPTET, MPTET या रीट एग्जाम में यह बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन होंगे। यहाँ से बहुत से क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं। आइए शुरुआत करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है राष्ट्रीय प्रतीक, यानी राष्ट्रीय प्रतीक हमारे क्या-क्या हैं। सबसे पहला टॉपिक हमारा रहेगा भारत का राष्ट्रीय ध्वज। भारत का राष्ट्रीय ध्वज क्या है? भारत के राष्ट्रीय ध्वज में समान अनुपात में केसरिया, सफेद तथा हरे रंग की क्षैतिज पट्टियां होती हैं। इन तीन रंगों के कारण भारत के ध्वज को तिरंगा कहा जाता है। यानी कि भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज होता है उसमें तीन रंग होते हैं। पहला रंग जो होता है हमारा केसरिया होता है, दूसरा हमारा सफेद होता है, तीसरा हमारा हरा होता है। यानी ये तीन रंगों के कारण भारत के झंडे को हम, यानी भारत के राष्ट्रीय ध्वज को हम क्या कहते हैं? तिरंगा कहते हैं। ध्वज की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात क्रम से दो अनुपात तीन होता है। ध्वज में सफेद रंग की पट्टियों के बीचों बीच गहरे नीले रंग का चक्र बना होता है। यानी कि जो यदि यहाँ से क्वेश्चन पुट अप किया जाता है कि चौड़ाई और लंबाई का अनुपात, चौड़ाई और लंबाई का अनुपात, तो बात होगी हमारी दो अनुपात तीन की। यदि पूछ लिया जाए कि, कि सबसे पहले लंबाई और चौड़ाई पूछ ली जाए तो फिर क्या अनुपात होगा, तो फिर जस्ट अपोजिट होगा, यानी तीन अनुपात दो के अनुपात में ये रखा जाएगा यदि लंबाई पहले पूछता है। अब बात आती है तिरंगे झंडे के जो बीच में जो चक्र बना होता है वो किस, किस रंग का होता है? वो होता है गहरे नीले रंग का। गहरे नीले रंग का यह चक्र बना होता है। इस रंग में, सॉरी, इसमें, इस यानी इस चक्र में चौबीस तीलियां बनी होती हैं। यह चक्र सारनाथ में स्थित अशोक स्तंभ से लिया गया है। यानी कि जो हमारा अशोक चक्र है वो हमारा सारनाथ में स्थित अशोक स्तंभ से लिया गया है। इसमें चौबीस तीलियां होती हैं, चौबीस तीलें बनी होती हैं। यह गहरे नीले रंग का होता है और चौबीस तीलियां बनी होती हैं। और यह सारनाथ में स्थित जो हमारा अशोक स्तंभ है वहां से लिया गया है। यहाँ से बहुत से क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं एग्जाम में।
22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा को अपनाया था। यानी कि 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को तिरंगा के रूप में अपनाया था। भारत के राष्ट्रीय ध्वज में स्थित केसरिया रंग त्याग, यानी जो केसरिया रंग होता है वो त्याग और बलिदान का प्रतीक होता है। सफ़ेद रंग जो हमारा होता है वो सत्य और शांति का प्रतीक होता है, शांति और पवित्रता का प्रतीक होता है। तथा हरा रंग जो होता है वह हमारे देश की समृद्धि तथा उर्वरता का प्रतीक होता है। यहाँ से बहुत से क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं, ये याद कर लीजिएगा। केसरी रंग जो हमारा होता है वो हमारा त्याग और त्याग और बलिदान का प्रतीक होता है। सफ़ेद रंग सत्य और शांति का प्रतीक होता है और हरा रंग जो होता है हमारा समृद्धि तथा उर्वरता का प्रतीक होता है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा भारत का राष्ट्रीय गान, यानी भारत का राष्ट्रीय गान क्या है? भारत का राष्ट्रीय गान, भारत के राष्ट्रीय गान जनगण मन को 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गान के रूप में स्वीकार किया गया था। यानी भारत का जो राष्ट्रीय राष्ट्रीय गान है वह 24 जनवरी 1950 को स्वीकार किया गया था। यह गान रविंद्रनाथ टैगोर जी ने रचा था, या I mean लिखा था। यह जो हमारा राष्ट्रीय गान है जनगण मन, यह हमारे रविंद्रनाथ टैगोर जी ने लिखा है। अब बात आती है कि रविंद्रनाथ टैगोर जी ने और किस अन्य देश का जनगण सॉरी अन्य देश का गान लिखा है, तो वो किसका लिखा है? वो लिखा है वो लिखा है हमारे मतलब कि जो हमारा है, हमारा जो लिखा है जनगण मन है, और जो, जो किसी अन्य देश का लिखा है उस देश का नाम है बांग्लादेश। उसमें जो वहाँ का जो गान है अमार सोनार बांग्ला, वो यानी कि दोनों ही देश का रविंद्रनाथ टैगोर जी ने गान लिखा है। सबसे पहले 27 दिसंबर 1911 को इसे कलकत्ता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में गाया गया था। यानी कि सबसे पहले ये 27 दिसंबर को कलकत्ता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन में गाया गया था। संपूर्ण गीत या गान, यानी जो हमारा होता है ये, ये जो गान है इसको पढ़ने या गाने में लगभग कितना समय लगता है? इसे लगता है बावन सेकंड। यानी कि हमारा जो राष्ट्रीय गान है जनगण मन, उसको गाने में बावन सेकंड का समय लगता है। यहाँ से बहुत से क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं जो आपको पढ़ाने पढ़ा रहा हूँ, यहाँ से बहुत से क्वेश्चन आते हैं, कृपया ध्यान से देखिएगा।
नेक्स्ट टॉपिक है हमारा भारत का राष्ट्रीय गीत, यानी भारत का राष्ट्रीय गीत क्या है? भारत का राष्ट्रीय गीत, भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम, वंदे मातरम है। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम है। इसके किसके द्वारा रचा गया था, आई I mean mean लिखा गया था? यह बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा संस्कृत में रचित है, यानी संस्कृत भाषा में यह लिखा गया है, जो कि उनकी रचना आनंद मठ से लिया गया है, यानी कि यह आनंद मठ से लिया गया है। इसे 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान के साथ साथ, यानी राष्ट्रगान के साथ ही स्वीकार किया गया था। सर्वप्रथम राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम उन्नीस सौ छियानवे में, सॉरी अठारह सौ छियानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सत्र में गाया गया था। यानी कि जो हमारा राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम, यह अठारह सौ छियानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सत्र में गाया गया था। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा भारत का राष्ट्रीय चिन्ह, यानी भारत का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? भारत का राष्ट्रीय चिन्ह अशोक स्तंभ है, जो मौर्य साम्राज्य के शासन सम्राट अशोक द्वारा सारनाथ में बनवाए गए स्तंभ से लिया गया है। यानी कि जो हमारा राष्ट्रीय चिन्ह है यह अशोक स्तंभ है, और ये कहाँ से लिया गया है? ये लिया गया है हमारा, ये सारनाथ में बनवाए गए स्तंभ से लिया गया है। ये इसका डायग्राम है। सो ये इसका जो चिन्ह होता है वो है। इस स्तंभ में चार शेर एक दूसरे से पीठ से पीठ सटाकर बैठे हुए हैं और उनमें से एक सिंह के नीचे लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सत्यमेव जयते। यानी कि जो हमारा राष्ट्रीय राष्ट्रीय चिन्ह है, देखो यहाँ पे सत्यमेव जयते, देखो नीचे लिखा हुआ है सत्यमेव जयते लिखा हुआ है, जिसे राष्ट्रीय चिन्ह में दर्शाया गया है, जो कि देवनागरी लिपि में अंकित है। यानी यहाँ से भी क्वेश्चन पुटअप होता है कि वो किस, किस भाषा में लिखा गया है, किस लिपि में लिखा गया है, सॉरी, तो ये होता है हमारा देवनागरी लिपि में लिखा गया है। इसका अर्थ है सत्य की विजय होती है। तो यदि क्वेश्चन आ जाए कि सत्यमेव जयते का अर्थ क्या है, तो उसका सही अर्थ रहेगा सत्य की ही विजय होती है।
उन 26 जनवरी 1950 को अशोक स्तंभ को भारत के राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में आधिकारिक रूप से स्वीकार किया गया था। यानी 26 जनवरी 1950 को अशोक स्तंभ को भारत के राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में आधिकारिक रूप से स्वीकार किया गया था। अब बात आती है नेक्स्ट टॉपिक की। नेक्स्ट टॉपिक हमारा सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार, यानी भारत का सबसे सर्वोच्च, सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है? जैसे कि आप देख रहे होंगे, सर्वोच्च ये हमारा भारत रत्न, से बोलते हैं हम भारत रत्न। भारत रत्न भा, भारत का सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार और सर्वोच्च नागरिक सम्मान होता है। भारत रत्न सम्मान राष्ट्रीय सेवा में असाधारण कार्य करने वाले व्यक्तियों को प्रदान किया जाता है। यानी जो असाधारण कार्य करते हैं, जो ऐसे इम्पोर्टेंट वर्क होते हैं जो कोई बहुत कम लोग कर पाते हैं उस क्षेत्र में, तो उस व्यक्ति को ये भारत रत्न मिलता है। इन राष्ट्रीय सेवाओं में विज्ञान, कला, साहित्य, खेल और सार्वजनिक सेवा के क्षेत्र में सम्मिलित होते हैं। आई I mean mean, ये कह रहा है कि यह जो राष्ट्रीय सर्वोच्च पुरस्कार होता है हमारा, ये कौन कौन से क्षेत्रों में मिलता है? ये विज्ञान, कला, साहित्य, खेल और सार्वजनिक क्षेत्र सेवा के क्षेत्र में सम्मिलित होते हैं। इस पुरस्कार के रूप में पुरस्कार प्राप्तकर्ता को एक प्रमाण पत्र, यानी एक प्रमाण पत्र और तमगा यानी मेडल, जिसे मेडल बोलते हैं हम, दिया जाता है। इस पुरस्कार में धनराशि नहीं दी जाती है। सबसे इम्पोर्टेंट जो इसमें दिया गया है कि इस पुरस्कार में प्रमाण पत्र मिलता है, एक मेडल मिलता है और इसमें धनराशि नहीं दी जाती है। यानी किसी व्यक्ति को जिसे दिया जाता है उसे धनराशि बिल्कुल भी नहीं दी जाती है। भारत रत्न की शुरुआत 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति और यानी राष्ट्रपति श्री राजेंद्र प्रसाद द्वारा की गई थी। यानी कि भारत रत्न जो सबसे पहले शुरुआत की गई थी वो हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने की थी। नेक्स्ट टॉपिक हमारा राष्ट्रीय पशु यानी भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? अप्रैल 1973 को बाघ या रॉयल बंगाल टाइगर को भारत का राष्ट्रीय पशु घोषित किया गया था। ये हमारा देखो, ये हमारा राष्ट्रीय पशु होता है बाघ। इससे पहले भारत का राष्ट्रीय पशु शेर हुआ करता था। तेज फुर्ती और शक्ति के कारण बाघ को भारत का राष्ट्रीय पशु माना जाता है, यानी ये बहुत तेज तेज और फुर्तीला होता है। बाघ का जंतु वैज्ञानिक नाम पैंथेरा टाइग्रिस होता है। यहाँ से भी क्वेश्चन पुट अप किया जाता है कि जो हमारा राष्ट्रीय पशु होता है उसका वैज्ञानिक नाम क्या है, तो क्या हमारा पैंथेरा टाइग्रिस होता है। नेक्स्ट टॉपिक हमारा राष्ट्रीय पक्षी, ये राष्ट्रीय पक्षी हमारा क्या होता है? 26 जनवरी उन्नीस को मोर को भारत का यानी मोर को भारत का राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया था। मोर को संस्कृत भाषा में मयूर के नाम से जाना जाता है। मोर का जंतु वैज्ञानिक नाम पावो क्रिस्टेटस होता है। ये हमारा मोर है, ये हमारा राष्ट्रीय पक्षी होता है। अब बात आती है नेक्स्ट टॉपिक की, राष्ट्रीय पुष्प यानी भारत का राष्ट्रीय पुष्प क्या है? भारत का राष्ट्रीय पुष्प कमल है। कमल का वानस्पतिक नाम निलंबियन न्यूसीफेरा होता है। ये हमारा राष्ट्रीय पुष्प होता है। नेक्स्ट टॉपिक हमारा राष्ट्रीय खेल यानी भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी को माना जाता है। माना जाता है कि जब भारत ने ओलंपिक में हॉकी के खेल में लगातार छह स्वर्ण पदक जीते थे। कितने जीते थे? छह स्वर्ण पदक जीते थे। तब से हॉकी को भारत का राष्ट्रीय खेल माना जाता है। लेकिन लेकिन भारतीय खेल मंत्रालय ने माना है कि आधिकारिक रूप से भारत में किसी भी खेल को भारत का राष्ट्रीय खेल घोषित नहीं किया गया है, लेकिन सरकारी वेब पोर्टल पर हॉकी को ही राष्ट्रीय खेल माना गया है।